आज के बाद Preity prerna के परिवार का कोई भी सदस्य ना तो केमिकल डाई का इस्तेमाल करेगा, ना काली मेहंदी का इस्तेमाल करेगा, ना किसी हेयर केयर प्रोडक्ट का इस्तेमाल करेगा जिसमें अमोनिया होता है। पर हमें तो बाल काले करने हैं, बिल्कुल करेंगे, आपके बाल हम बिल्कुल काले कर देंगे, लेकिन हम किसी केमिकल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। हम एक नेचुरल वे में आपके बालों को वो काला रंग प्रोवाइड करेंगे। थोड़ी सी मेहनत है, लेकिन आपके बाल बिल्कुल काले हो जाएंगे और किसी केमिकल डैमेज को आपको फेस नहीं करना पड़ेगा। So let's check out what needs to be done. तो कैसा है मेरा खूबसूरत सा परिवार? आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और बहुत बहुत पॉजिटिव हैं। जब भी मैं आपसे कहूँ कि आप बहुत पॉजिटिव हैं, आई डू नॉट मीन कि आपका मूड अच्छा है। पॉजिटिविटी कोई मूड नहीं है, इट्स अ माइंडसेट। आपका फ्रेम ऑफ माइंड हमेशा हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए and you should believe in yourself. अगर आपको खुद पर बिलीव है तो बिलीव मी, खुद पर बिलीव है तो बिलीव मी, जी हाँ, कि आप कुछ भी कर सकते हैं। You can see magic happening all around you. तो इसीलिए be very very positive and believe in yourself. आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक बेहतरीन सी रेमेडी शेयर करने आई हूं जिसकी मदद से आप अपने बालों को कंप्लीटली काला कर सकते हैं। ना तो आपको किसी केमिकल का इस्तेमाल करना है और ना ही किसी काली मेहंदी। आई मीन, काली मेहंदी का कॉन्सेप्ट आया कहां से? काली मेहंदी नाम की कोई भी औषधि नहीं है, कोई भी नेचुरल पेड़ नहीं है, मेहंदी है, पर काली मेहंदी इज नथिंग बट केमिकल। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है जो काफी प्राउड फील करते हैं कि हम तो काली मेहंदी का इस्तेमाल करते हैं, हम डाई नहीं लगाते। जी, काली मेहंदी और कुछ नहीं बल्कि वो केमिकल डाई ही है। तो प्लीज अगर आप काली मेहंदी का इस्तेमाल करते हैं देन स्टॉप यूजिंग इट। तो फिर क्या करें, हमें बाल तो काले करने हैं। देखिए, हमारे पास दो विकल्प हैं जिनको हम Natural Dye के नाम से जानते हैं। Number 1 is your heena, लेकिन Heena आपके बालों को, अ, रेडिश ब्राउन कलर देती है एंड इसीलिए बहुत सारे लोग कंफर्टेबल नहीं होते क्योंकि उनको, अ, नेचुरल ब्लैक कलर चाहिए। तो इसके लिए आपको dye number 2 and that is your indigo powder का इस्तेमाल करना चाहिए। इस पर्टिकुलर वीडियो में मैंने आपको डिटेल में 2 स्टेप प्रोसेस करके दिखाया था जिसको, अ, जिसकी मदद से आप अपने बालों को कंप्लीटली काला कर सकते हैं। अगर आपके पास वक्त है तो आप इस पूरी वीडियो को डेफिनेटली चेकआउट कीजिए। You would definitely learn a lot of things over there. Now आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ जिनके बालों पर काला रंग करके दिखा रही हूं यूजिंग द indigo powder, आप देख सकते हैं इनके सारे के सारे बाल रूट से कंप्लीटली वाइट हैं। Now you need to understand one thing, मुझे भी रिसेंटली पता चला कि there is something called root touch-up. I am sure बहुत सारे लोगों को पता होगा क्योंकि करवा रहे होंगे। रूट टचअप इज जो भी केमिकल डाई आप इस्तेमाल करते हैं वो सिर्फ रूट्स पे अप्लाई करना। मतलब how intelligent is it, that's really not, मतलब क्या मेरे पास अल्फाज नहीं है बोलने के लिए कि हम पौधे को तो ऊपर से पूरा साफ कर रहे हैं, एक एक पत्ती को यू नो हाथ से साफ किया जा रहा है, लेकिन जड़ों में हम पेट्रोल डालते जा रहे हैं। मतलब Is it intelligent? You tell me. तो इसीलिए जो केमिकल ट्रीटमेंट है, मैं हमेशा बोलती हूँ कि भैया दूर रखो बालों से, आप उसको जड़ों पर लगा रहे हैं, मतलब केमिकल को जड़ों पर लगाया जा रहा है। Can you imagine the kind of damage? जिनके बालों पर मैं आप लोगों को आज डेमोन्स्ट्रेशन करने वाली हूँ, इन्होंने 10 से 15 साल लगातार यही रूट टचअप किया है और इसका रिजल्ट ये निकला है कि इनके सारे यानी कि 100% बाल सफेद हो चुके हैं और इनकी उम्र मात्र 45 से 50 के बीच में है। Now you can understand this is no age कि आपके सारे बाल सफेद हो जाएं। इसीलिए you know जैसे 90 इयर्स की हमारी दादी नानी के सफेद बाल थे, दैट मेक्स सेंस। लेकिन 40-45 में आप लोगों के बाल कंप्लीटली सफेद हो रहे हैं, it's only and only chemical. कब समझेंगे आप लोग? यही तो मैं आपको बार बार हर वीडियो में समझाती हूँ। तो बाल कैसे काले किए जाएं, मैं इनके बालों में वही रूट टचअप कर रही हूँ, सिर्फ बालों को you know जड़ों को काला करने की कोशिश कर रही हूँ। And believe me you will see कि जो रूट टचअप आप कराते हैं टू द रूट टचअप मैं कर रही हूँ वो ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन जो मैं कर रही हूं इसके zero side effects, I mean zero side effect. एक इफेक्ट बताऊं कुछ लोगों के लिए, वो भी सबके लिए नहीं, खुजली हो सकती है क्योंकि indigo powder is a little bit drying, लेकिन उसका भी मैं सोल्यूशन आपको आगे बताती हूँ कि आप क्या कर सकते हैं अगर आपको indigo powder से खुजली होती है तो। तो इस तरह के बालों में रूट टचअप के लिए एक बोल में आपको लेना है indigo powder. कौन सा वाला indigo powder लें? देखिए जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं आप वो ले सकते हैं। मेरे कुछ फेवरेट हैं जो मैं अपने फैमिली मेंबर्स पर अप्लाई करने के लिए कंफर्टेबल हूं, उनके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। You can definitely go and try them as well. एक बोल में आप indigo powder ले लीजिए, डिपेंडिंग अपॉन आप कितना कर रहे हैं, आप पूरे बालों के लिए भी कर सकते हैं और सिर्फ रूट टचअप के लिए भी कर सकते हैं। तो डिपेंडिंग अपॉन कितना आपको चाहिए आप ले लीजिए। इनके बालों के हिसाब से मैंने बहुत थोड़ा सा यहाँ पर लिया है। एंड इसके बाद आपको इसमें लेना है दो बड़े चम्मच दही, यानी कि दही। दही जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट कंडीशनिंग का काम यहाँ पर करेगी, क्योंकि मेरी पिछले वीडियो में बहुत सारे कमेंट्स थे कि हमारे बालों में हमें खुजली हो रही थी, तो दही जो है वो यहाँ पर कंडीशनिंग का काम करेगी और वो जो इचीनेस आपको हुई थी वो आपको नहीं होगी। To add on to the beautiful you know moisture to this mask, मैं इसमें ले रही हूँ एक बड़ा चम्मच एलोवेरा जेल। आपके पास जो एलोवेरा जेल अवेलेबल है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं हमेशा प्रोपगेट करती हूँ कि आपका एलोवेरा जेल ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, it should not have any colour in it. इन सभी चीजों को आप अच्छे से मिला लीजिए और गुनगुना पानी डालकर, गर्म पानी नहीं क्योंकि दही यहाँ पर यूज हो रही है, गुनगुना पानी डालकर आप हल्के से स्टर करेंगे और एक पेस्ट बना लेंगे। बिल्कुल हल्का लिक्विडी पेस्ट होना चाहिए।
अच्छे से मिक्स करके आप इसको ढककर आधे घंटे के लिए रहने दीजिए। आधे घंटे के बाद आपका indigo powder का पेस्ट यानी कि नील पत्ती पाउडर का पेस्ट आपका एब्सोल्युटली रेडी हो चुका है फॉर application. इसका application करने के लिए जैसा कि आप अपना रूट टचअप करते हैं, बस वही आपको करना है। पार्टीशन करते जाइए और अपने रूट्स पर इसका application करते जाइए। देखिए जब आप इसका application करेंगे, it is absolutely equivalent to heena, लेकिन ग्रेजुअली आप देखेंगे कि ये जो indigo powder का पेस्ट है ये धीरे धीरे काला होने लगता है। नाउ इंडिगो जो ये पाउडर है ये काला रंग नहीं देता, जी हाँ, ये देता है आ, नीला रंग, इसीलिए तो उसका नाम नील पत्ता है। लेकिन हमें तो नीला रंग नहीं चाहिए। देखिए अगर आप indigo powder से एग्जैक्टली काला रंग चाहते हैं तो you have to follow two step process, यानी कि पहले आपको heena लगाना है, कोई भी heena बस पानी में मिलाइए, लगा लीजिए, एंड उसके बाद उसको वॉश ऑफ करके फिर indigo powder लगाइए। एक्सीलेंट रिजल्ट, कंप्लीटली काले बाल। क्योंकि जिनके बालों पर मैं application कर रही हूँ, she had to go somewhere, इसीलिए हमने सिर्फ ये इंडिगो का पेस्ट इनके बालों में इस्तेमाल किया है ताकि जो सफेद बाल एकदम फ्लैश आउट होते हैं वो नहीं होंगे। It will be you know downgraded to very darker shade, not black but darker shade. अगर आपको काला रंग चाहिए, मैं फिर से बोल रही हूं, पहले heena का इस्तेमाल कीजिए, मेहंदी, और उसके ऊपर से फिर indigo powder, दोनों को मिक्स करेंगे तो कलर नहीं आता है एट टाइम्स, because दोनों का ओरिएंटेशन, दोनों को भिगाने का जो अवधि है वो अलग अलग होती है। आप जाकर मेरी heena की वीडियो सेपरेटली चेकआउट कर सकते हैं, indigo powder की वीडियो सेपरेटली चेकआउट कर सकते हैं, एंड you will understand कि क्यों दोनों को मिक्स नहीं किया जा सकता। प्रॉपर रूट टचअप करने के बाद आप अपने बालों को बांध दीजिए और इस पेस्ट को अपने बालों में रहने दीजिए for around two to three hours, जितना भी समय आपके पास है, मिनिमम दो घंटे और मैक्सिमम तीन घंटे आप इसको अपने बालों में रहने दीजिए। और इसके बाद आपको सिर्फ और सिर्फ पानी से इसको वॉश ऑफ करना है। वॉश ऑफ करना शायद इतना आसान ना हो, कई बार you know जिनके बाल बहुत हल्के होते हैं उनका अकड़ जाता है, तो वो लोग शावर कैप का इस्तेमाल करें। जिनके बालों में ये प्रॉब्लम नहीं होती है वो बिना शावर कैप के भी काम चला सकते हैं। जस्ट बी श्योर कि आप इसको अच्छे से वॉश ऑफ करें। वॉश ऑफ करने के बाद आप किसी प्रकार का ऑयल नहीं लगाएंगे। देखिए मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपसे कहा था कि आप ऑयल का application कीजिए, ये उन लोगों के लिए एप्लीकेबल है जिनको बहुत खुजली होती है, क्योंकि इंडिगो डीहाइड्रेटिंग एजेंट है, ये आपके बालों का मॉइस्चर लेके तब उसको कलर देता है, इसीलिए ये डीहाइड्रेटिंग होता है। तो अगर आपको खुजली हो रही है तो आप इसमें you know oiling कीजिए। Otherwise let me tell you one more beautiful thing about indigo powder कि इसका रंग वक्त के साथ गाढ़ा होता रहता है। यानी कि अगर आपने अपने बालों को प्लेन वाटर से वॉश ऑफ किया है तो इसको नॉर्मल नेचुरल हवा में सूखने दीजिए। सूखने के बाद आप एक से दो दिन तक कुछ नहीं करेंगे। ऑब्वियसली कंघी करेंगे, बाल बांधेंगे, बट ना तो आप पानी से धोएंगे, ना ही आप इसमें ऑयलिंग करेंगे, ना ही आप शैम्पू करेंगे। शैम्पू करने से पहले आफ्टर वन और टू डेज जितना आप रख सकते हैं, आप हल्का सा ऑयलिंग अपने बालों में करेंगे and then wash it off. समझ में आया? दोबारा बोलूं, indigo powder लगाया, इसको अच्छे से प्लेन वाटर से वॉश किया। प्लेन वाटर से वॉश करने के बाद एक या दो दिन, जितने भी दिन आप कंफर्टेबल रहने दे सकते हैं अपने बालों को रहने दीजिए, क्योंकि वक्त के साथ indigo powder का रंग और पक्का होता रहता है और डार्कर होता रहता है। यहाँ पर मैंने जिनके बालों पर indigo powder का पेस्ट अप्लाई किया था, इन्होंने प्लेन वाटर से अपने बालों को वॉश किया और उसके बाद नॉर्मली सूखने दिया। नॉर्मल सूखने के बाद मैंने सन में इनके बालों का ब्यूटीफुल जो डार्कर शेड आया था वो शूट किया था, but somehow I destroyed the video, I don't know कैसे। ये जो आप फुटेज देख रहे हैं ये मैंने कैमरा से शॉट किया है, which is using the flash, and believe me it could not do the justice जो इनके बालों में रंग आया है। It was very dark. She is extremely happy and she has promised that now she is not going to do the root touch-up जो कि केमिकल डाइज से किया जाता है। She is going to use indigo powder only. अगर आप indigo powder के लिए रेगुलर हो सकते हैं, लाइक एवरी फिफ्टीन डेज, या जिनके बालों की ग्रोथ बहुत अच्छी है वो वीकली इसको यूज कर पाएं, you know just the root touch-up, तो आपको कभी भी किसी केमिकल डाई में जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जिन लोगों को प्री मैच्योर grey hair का इशू होता है, यानी कि ट्वेंटीज एंड थर्टीज में ही उनके बाल सफेद हो गए हैं, I would say आप मेरा ये वाला वीडियो चेकआउट कीजिए। यहाँ पर मैंने तुरई का ऑयल प्रिपेयर किया था, which is amazing to reverse your premature grey hair. इस ऑयल का application कीजिए। Please do not expect magic, ऐसा नहीं होता है, वक्त लगता है, इसीलिए इस ऑयल का प्रिपरेशन कीजिए, इसको यूज कीजिए। आप इंडिगो, ये जो मैंने बताया है पेस्ट, इसका इस्तेमाल कीजिए एंड आप D I Y flax seeds जो शैम्पू मैंने प्रिपेयर किया था वो कीजिए। And I am hundred percent sure जिनको प्री मैच्योर grey hair का इशू है वो हंड्रेड परसेंट रिवर्स हो सकता है and you are going to be really happy कि मैजिक हो गया। ये कोई मैजिक नहीं है, आप नेचुरली अपने रूट्स को नरिश कर रहे हैं, उनका जो पिगमेंट खो गया है वो उनको वापस कर रहे हैं and that's how they absolutely you know come back to their natural state. तो जो लोग प्री मैच्योर ग्रे से ग्रस्त हैं वो ये तीन स्टेप्स कीजिए। जिनको सिर्फ रूट टचअप करना है वो you know they don't want anything, हमें कोई वापस you know reverse process नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, बस बाल काले होते रहें, तो indigo powder एक बहुत ही आसान, बहुत ही साइड इफेक्ट लेस एक विकल्प है जिसको आप चूज कर सकते हैं and you can be young all over again.
Preity prerna के चैनल के माध्यम से मैं आप सभी तक उन विकल्पों को पहुंचाना चाहती हूं जिनको यूज करके आप एक मॉडर्नाइज्ड लाइफस्टाइल को फॉलो कर सकते हैं without actually falling prey for any commercial chemical treatment available in the market. आप सभी नेचर्स गिफ्ट को, नेचुरल रेमेडीज को अपने लिए फॉलो कर सकते हैं, अपने आप को फिजिकली अप टू डेट रख सकते हैं, प्रेजेंटेबल रख सकते हैं and you can feel confident about yourself. यही कोशिश, यही प्रैक्टिस मैं हमेशा आप लोगों को सजेस्ट करती रहूंगी। आशा करती हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो, आपने कुछ ना कुछ इस वीडियो से डेफिनेटली सीखा हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो do not forget to give a big thumbs up, do support the channel, share the video with everybody and let everybody know that there is somebody called Preity Prerna who's sharing all the wonderful natural remedies for all of you. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your skin, hair and health. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और Preity prerna के चैनल से जुड़े रहिए। बहुत बहुत प्रणाम।